गुप्त वंश का पतन। स्कंदगुप्त की मृत्यु सन चार सौ सड़सठ में हुई। हालाँकि गुप्त वंश का अस्तित्व इसके 100 वर्षों बाद तक बना रहा, पर यह धीरे धीरे कमजोर होता चला गया। स्कंदगुप्त के बाद इस साम्राज्य में निम्नलिखित प्रमुख राजा हुए। पुरुगुप्त यह कुमारगुप्त का पुत्र था और स्कंदगुप्त का सौतेला भाई था। स्कंदगुप्त का कोई अपना पुत्र नहीं था। पुरुगुप्त बुढ़ापा अवस्था में राजसिंहासन पर बैठा था, फलतः वह सुचारू रूप से शासन को नहीं चला पाया और साम्राज्य का पतन प्रारंभ हो गया। कुमारगुप्त द्वितीय। पुरुगुप्त का उत्तराधिकारी कुमारगुप्त द्वितीय हुआ। सारनाथ लेख में इसका समय 445 ई अंकित है। बुधगुप्त कुमारगुप्त द्वितीय के बाद बुधगुप्त शासक बना जो नालंदा से प्राप्त मुहर के अनुसार पुरुगुप्त का पुत्र था, उसकी मां चंद्रदेवी था। उसने 475 ई से चार सौ पंचानवे ई तक शासन किया। वेनसांग के अनुसार वह बौद्ध मत अनुयायी था। उसने नालंदा बौद्ध महाविहार को काफी धन दिया था। नरसिंहगुप्त बालादित्य बुधगुप्त की मृत्यु के बाद उसका छोटा भाई नरसिंहगुप्त शासक बना। इस समय गुप्त साम्राज्य तीन भागों क्रमशः मगध, मालवा तथा बंगाल में बंट गया। मगध में नरसिंहगुप्त, मालवा में भानुगुप्त, बिहार में तथा बंगाल क्षेत्र में वैन्यगुप्त ने अपना स्वतंत्र शासन स्थापित किया। नरसिंहगुप्त तीनों में सबसे अधिक शक्तिशाली राजा था। हूणों का कुरु एवं अत्याचारी आक्रमण मिहिरकुल को पराजित कर दिया था। नालंदा मुद्रा लेख में नरसिंहगुप्त को परम भागवत कहा गया है। भानुगुप्त के समय सती प्रथा का प्रथम साक्ष्य 510 ई के ऐरण लेख में मिलता है। कुमारगुप्त तृतीय। नरसिंहगुप्त के बाद उसका पुत्र कुमारगुप्त तृतीय मगध के सिंहासन पर बैठा, वह चौबीसवां शासक बना। कुमारगुप्त तृतीय गुप्त वंश का अंतिम शासक था। दामोदर गुप्त कुमार गुप्त के निधन के बाद उसका पुत्र दामोदर गुप्त राजा बना। ईशान वर्मा का पुत्र सर्ववर्मा उसका प्रमुख प्रतिद्वंदी मौखरी शासक था। सर्ववर्मा ने अपने पिता की पराजय का बदला लेने हेतु युद्ध किया। इस युद्ध में दामोदर गुप्त की हार हुई। यह युद्ध पाँच सौ बयासी ई के आसपास हुआ था।
महासेनगुप्त दामोदर गुप्त के बाद उसका पुत्र महासेनगुप्त शासक बना था। उसने मौखरी नरेश अवंती वर्मा की अधीनता स्वीकार कर ली। महासेनगुप्त ने असम नरेश सुस्थित वर्मन को ब्राह्मण नदी के तट पर पराजित किया। अफसढ़ लेख के अनुसार महासेनगुप्त बहुत पराक्रमी था। देवगुप्त महासेनगुप्त के बाद उसका पुत्र देवगुप्त मलवा का शासक बना। उसके दो सौतेले भाई कुमारगुप्त और माधवगुप्त थे। देवगुप्त ने गौड़ शासक शशांक के सहयोग से कन्नौज के मौखरी राज्य पर आक्रमण किया और गृह वर्मा की हत्या कर दी। प्रभाकर वर्धन के बड़े पुत्र राज्यवर्धन ने शीघ्र ही देवगुप्त पर आक्रमण करके हत्या कर दी। माधवगुप्त हर्षवर्धन के समय में माधवगुप्त मगध के सामंत के रूप में शासन करता था। वह हर्ष का घनिष्ठ मित्र और विश्वासपात्र था। हर्ष जब शशांक को दंडित करने हेतु गया तो माधवगुप्त साथ गया था। उसने 650 ई तक शासन किया। हर्ष की मृत्यु के उपरांत उत्तर भारत में अराजकता फैली तो माधवगुप्त ने भी अपने को स्वतंत्र शासक घोषित किया। गुप्त साम्राज्य का 550 ई में पतन हो गया। बुद्धगुप्त के उत्तराधिकारी अयोग्य निकले और हूणों के आक्रमण का सामना नहीं कर सके। हूणों ने सन 512 में तोरमान के नेतृत्व में फिर हमला किया और ग्वालियर तथा मालवा तक के एक बड़े क्षेत्र पर आधिपत्य कायम कर लिया। इसके बाद सन 606 में हर्ष का शासन आने के पहले तक अराजकता छाई रही। उन ज्यादा समय तक शासन न कर सके।